हाय, मैं उज़मा खान, मेरे यूट्यूब चैनल Uzma kitchens में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे gulab jamun. तो देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं। तो चलिए अब हम बनाने रेसिपी स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ पे खोया लिया है, यानी कि मावा लिया है। ये लिया है हमने डेढ़ सौ ग्राम और हमें मावा इसमें बारीक ही लेना है। आप चाहे तो घर में बना सकते हैं। और देखिए मैंने यहाँ पे लिया है मैदा। मैदा मैंने एक कप ली है। सूजी मैंने यहाँ दो छोटे चम्मच लिए हैं और बेकिंग पाउडर मैंने आधा चम्मच लिया है। चीनी मैंने एक कप ली है और थोड़ी सी इलायचियों के बीजों को मैंने क्रश कर लिया है। और कॉर्न स्टार्च पाउडर लिया है मैंने एक बड़े चम्मच और यहाँ मैंने एक भगोना ले लिया। इसमें हम सबसे पहले बनाएँगे चाशनी तो मैंने इसमें चीनी ऐड कर दी एक कप और मैंने दो कप पानी यहाँ पे ऐड कर दिया है। अब इसकी चाशनी बनाएँगे हम। चाशनी को हल्का चिपचिपा बनाएँगे, एक तार एक तार के बनने तक नहीं बनाएँगे इसको हम। बस हल्की चिपचिपी चाशनी होना चाहिए हमारी, ज़्यादा हमें नहीं बनानी है इसको। तो देखिए अभी हमारी चाशनी बन रही है, इसमें हमने इलायची का पाउडर डाल दिया है। अब अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है इसे। तो देखिए चाशनी बन रही है। इसको थोड़ा खोलना आने देंगे एक दो बार, करीब दो तीन बार इसे खोल आने देंगे अच्छी तरीके से, फिर फ्लेम को हम कर देंगे बंद। अब देखिए इसमें खोल आ गई है, मैंने फ्लेम बंद कर दी है। इस टाइम चाशनी हमारी बिल्कुल रेडी हो गई है, हल्की चिपचिपी बन गई है। अब इसे हम एक साइड में कर देंगे। अब हम बनाएँगे, डो तैयार करेंगे रसगुल्ले के लिए। अब मैंने मैदा डाल दी, मैदा खोए में मैदा डाल दी है मैंने। और अब मैंने यहाँ पे डाल दिया है कॉर्न स्टार्च पाउडर डाल दिया, सूजी भी ऐड कर दी मैंने इसमें। सारा सामान मिला के इसका एक अच्छा सा सॉफ्ट बिल्कुल डो तैयार कर लेंगे। अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे सारा सामान। देखिए डो तैयार कर लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे हम बेकिंग पाउडर। अब सब चीज़ इसमें अच्छे से मिक्स हो गई है। हल्का सा तेल का हाथ मैंने लगा लिया है इस पर, हल्का सा हाथ पे तेल ले लिया था और उसमें मैंने डो पे हल्का सा लगा दिया है। अब एकदम सॉफ्ट डो तैयार हुआ है बिल्कुल। अब इसके हम बॉल्स बनाएंगे रसगुल्ले के लिए, gulab jamun के लिए इसमें बॉल्स बनाएंगे। बॉल्स हम छोटे-छोटे ही बनाएंगे क्योंकि ये फूल के भी और मोटे हो जाएंगे तेल में। तो देखिए हमने सारे बॉल्स तैयार कर लिए हैं साइज़ के। अब हमने यहाँ एक तरफ तेल गरम करा है। तेल हमने बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको बनाना है, तो एकदम लो है बिल्कुल तेल, ज़्यादा हाई नहीं गरम किया है हमने इसको। अब इस पर बॉल्स हमने ऐड कर दी।
तो देखिए हमारे gulab jamun फ्राई हो रहे हैं, इसको हमें गोल्डन ब्राउन तक करना है बिल्कुल। जैसे gulab jamun का कलर आपने देखा ही होगा एकदम ब्राउन होता है, तो वैसे ही इन्हें होने तक पका लेंगे और चम्मच इसमें बिल्कुल टच नहीं करेंगे, हल्का हल्का तेल इसके ऊपर ऐसे डालेंगे। अगर चम्मच टच होएगा तो ये टूट सकते हैं बीच में से, इसलिए इस तरह से इन्हें बनाएंगे। तो देखिए ये ब्राउन हो गए हैं, इन्हें निकाल लेंगे एक प्लेट में। अब इसी तरीके से जो हमने और gulab jamun के लिए बॉल्स बनाए थे वो भी इसमें ऐड कर देंगे तेल में और इन्हें भी इस तरह से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए ये भी ब्राउन हो गए हैं। अब इन्हें भी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। बिल्कुल सही बने हैं ये एकदम। अब मैंने चाशनी इस बाउल में कर ली थी, इसमें सारे gulab jamun ऐड कर देंगे। अब ये दो मिनट में बिल्कुल फूल जाएंगे और चाशनी इसके अंदर तक चली जाएगी, भर जाएगी। तो देखिए कितने सॉफ्ट gulab jamun बनाए हैं मैंने। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.